तो चलिए मॉडल्स के बारे में अब हम समझते हैं वो चार पब्लिक रिलेशन के मॉडल्स कौन-कौन से हैं। तो four models of public relations में है प्रेस एजेंट्री मॉडल, जिसको हम पब्लिसिटी मॉडल भी कहते हैं। दूसरा मॉडल है पब्लिक इंफॉर्मेशन मॉडल, तीसरा है टू वे एसिमेट्रिकल मॉडल और चौथा है टू वे सिमेट्रिकल मॉडल। जिनको मेरी राइटिंग समझ में नहीं आ रही, मैं उनके लिए डिक्टेट भी कर रही हूँ। तो आ, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेस एजेंट्री मॉडल और पब्लिसिटी मॉडल के बारे में। तो समझते पहले यहाँ लिखा क्या हुआ है। तो प्रेस एजेंट्री मॉडल के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, जहाँ एरिक गोल्डमैन नाइनटीन एटी फोर में उन्होंने कहा था कि ये जो प्रेस एजेंट्री मॉडल है उसको उन्होंने नाम दिया था द पब्लिक बी फूल्ड। आप समझ ही रहे होंगे, दो दो वर्ड यहाँ एसोसिएटेड है। एक इस मॉडल को पब्लिसिटी मॉडल के नाम भी दिया गया है और दूसरा इन्होंने इस मॉडल को कहा है द पब्लिक बी फूल्ड। आगे समझते हैं क्या है। This model can be depicted on falsehood, thus accuracy, ethics and truth may not be significant. ये एक ऐसा मॉडल है जिस मॉडल को हम मैनिपुलेशन के बारे में कह सकते हैं। This is completely a manipulative model, जहाँ पर ये वन वे कम्युनिकेशन पे डिपेंड करता है, यानी प्रेस एजेंट्री मॉडल और publicity model is just a one way. कोई भी पब्लिसिटी होती है, आप देखते होंगे किसी भी तरीके की पब्लिसिटी को लोग कहते हैं it's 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 a kind of a good publicity, क्योंकि उस प्रोडक्ट के बारे में आ, बातें हो रही हैं मार्केट में, लोग उसके बारे में you know जो लोग नहीं भी इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी उसके बारे में रिसर्च करेंगे, थोड़ा गूगल पर जाएंगे, उसके बारे में जानेंगे, तो वो पब्लिसिटी मिल जाती है। तो ऐसे कुछ मॉडल, ऐसे ही एक चीज़ों को ये प्रेस एजेंट्री मॉडल डिपिक्ट कर रहा है। वो ये कह रहा है कि इस मॉडल, ये जो मॉडल है this is completely a one way communication, यानी कि आपको उसने बढ़ा चढ़ाकर मैनिपुलेटिव तरीके से अपने प्रोडक्ट के बारे में बहुत बड़ी बड़ी बातें बोलकर उन्होंने आपको सेल कर दिया, ठीक है। सेल करने के बाद उनको कोई परवाह नहीं है कि वो प्रोडक्ट आपके, आपका जो फीडबैक है उनसे उनको कोई लेना देना नहीं है। It is a completely one way process. आप जैसे कि आप एग्जाम्पल के तौर पे, मैं एक छोटे एग्जाम्पल के तौर पे इसको मैं लेकर चल रही हूँ। एक साड़ी की सेल लगी हुई है, ठीक है। साड़ी बहुत अच्छे ब्रांड की साड़ी है, लोगों ने उसके बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें सुनी है साड़ी के ब्रांड के बारे में। लोगों ने सेल के नाम से, ऑब्वियसली लोग बहुत ज़्यादा सेल के नाम से एक्साइटेड हो जाते हैं, एक सेल के नाम पे उन्होंने वो गए वहाँ पर और पता चला कि वो साड़ी घर लाने के बाद वो डिफेक्टिव है और उस साड़ी की क्वालिटी वैसी नहीं है जो साड़ी की होनी चाहिए थी प्राइस के हिसाब से। लेकिन क्योंकि ये वन वे प्रोसेस है और वहाँ पे कोई रिटर्न, कोई एक्सचेंज नहीं है, तो आप क्या हुए, आप फूल हो गए, यानी कि द पब्लिक भी फूल्ड, सेल के नाम पर आपको फूल बना दिया गया। और अब आपका फीडबैक इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि वो उन्होंने कम्प्लीटली वहाँ पर लिख दिया है no exchange no return. So आपकी फीडबैक हो, कुछ भी हो, it it is all up to you, आप उसको किस तरीके से लें। तो बढ़ा चढ़ा कर जस्ट उनको साड़ी सेल करनी थी तो उन्होंने बढ़ा चढ़ा कर साड़ी को लाइट्स के थ्रू, ऑब्वियसली बहुत सारे लाइट्स लगे रहते हैं जिसमें एक मामूली सी भी साड़ी को आप you know beautify कर सकते हैं, तो बढ़ा चढ़ा कर आपने उस साड़ी को प्रेजेंट किया और फिर जब आप घर लेकर गए और अपने अपनी जो नॉर्मल लाइट में आपने देखा तो आपको पता चला that you know ये आप आप बुद्धू बन गए हैं, आप बिल्कुल फूल बन गए। तो यही है कि ये इस मॉडल को इसी तरीके से मैंने डिफाइन किया है एग्जाम्पल के थ्रू। आगे समझते हैं। This model can be depicted on falsehood, thus accuracy, ethics and truth may not be significant. यानी कि एक्यूरेसी, एथिक्स और ट्रुथ इसमें है ही नहीं, ये वैल्यू, मोरल वैल्यूज जैसी कोई चीज़ ये नहीं समझते हैं। और आगे क्या है, accuracy is not important and organisation do not seek audience feedback और कंडक्ट ऑडियंस एनालिसिस रिसर्च। ठीक है, यानी कि उनको ऑडियंस के फीडबैक से कोई लेना देना नहीं है, वो सिर्फ ऑडियंस को चीज़ें बेचना था, उनको इमीडिएट वो कैश लेना था और उनका काम ख़त्म। अब ऑडियंस को वो चीज़ अच्छी लगे, अब वो सोशल मीडिया पे हैशटैग चलाए या कुछ भी करे, उनको कोई लेना देना नहीं है। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे उनके पास एक पर्टिकुलर अमाउंट उनके जेबी में आ गया और वो उनका पर्पस पूरा हो गया। तो ये क्या होता है, ये सिर्फ मैंने एक एग्जांपल दिया साड़ी के नाम पे, ये कोई भी पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है, किसी भी you know publicity stunt हो सकता है, कोई भी फेक न्यूज़ हो सकता है। मैंने ये दो एग्जाम्पल भी यहाँ पे लिखे हैं। कोई भी एक फेक न्यूज़ हुआ जिसके बारे में आपने बहुत बड़ी बड़ी बातें सुनी। अभी अभी कोरोना के नाम पे बहुत सारे मेडिसिन आ रहे हैं जो क्लेम कर रहे हैं कि ये मेडिसिन लेने से आपको ये हो जाएगा, वो मेडिसिन लेने से आपको ये हो जाएगा, you know. तो ये भी क्या है, अपनी चीज़ों को सेल करने के लिए वो कोरोना का नाम ले रहे हैं, क्योंकि क्या है, डर जो है वो मार्केट में बिकता है। तो बहुत सारे मेडिसिन्स हैं, बहुत सारे तरीके के जितने भी आप एडवर्टीज़मेंट अभी फ़िलहाल देखेंगे, वो चाहे सोप का एडवर्टीज़मेंट हो, डिटर्जेंट का एडवर्टीज़मेंट हो, you know बर्तन धोने का एडवर्टीज़मेंट हो, सारे एडवर्टीज़मेंट में कोरोना को संदर्भ में रखा गया है और कहीं ना कहीं वो डर कायम किया गया है कि हाँ भाई आप इसको यूज़ करो और आपको कोरोना जैसा कोई प्रॉब्लम ही फेस नहीं करना पड़ेगा, ये डिसइनफेक्ट करेगा, सैनिटाइज करेगा। तो इस तरीके से मैनिपुलेट किया जाता है, आपके इमोशंस के साथ खेला जाता है, आपके पैसों के साथ खेला जाता है। तो this is what press agency model और publicity model is all about. तो ये एक एक मॉडल है। नेक्स्ट हम आते हैं और इसमें ये भी लिखा हुआ है, it is a one way form of communication wherein the information is passed from the sender to the receiver without giving much consideration to the opinion of the receiver. जैसे कि मैंने बताया कि उनको कोई लेना देना नहीं है ऑडियंस के फीडबैक से, उनको बस चीज़ें सेल करनी है और पैसे वसूलने हैं।
आगे बढ़ते हैं हम, दूसरा है पब्लिक इंफॉर्मेशन मॉडल, ठीक है। ये भी, ये जस्ट कह, कह सकते हैं इस, इस मॉडल को कॉन, का कॉन्ट्रास्ट है, कुछ हद तक कॉन्ट्रास्ट है। आ, ये कहता है it present more accurate information, however the communication pattern is still one way. ये इसका भी कम्युनिकेशन पैटर्न क्या है, it's, it's a one way, लेकिन ये जो इन्फॉर्मेशन हमें देता है वो एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन देता है, ठीक है। भले ही वो कम्युनिकेशन का पैटर्न जो है वो वन वे हो, बट आप इस पर रिलाई कर सकते हैं। और it involves you know इसमें, इसमें ट्रुथ ज़रूर रहता है थोड़ा बहुत, और ये डेवलप किया गया था इविली के द्वारा। अब इसको थोड़ा समझते हैं हम पब्लिक इंफॉर्मेशन मॉडल को। इसमें कहा गया है कि वन वे है, आप कहीं कभी कई ऐसे जगहों पे जाइएगा जहाँ पे one way channel of communication होता है, जो कोई भी हो, ठीक है, आ, कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, आप वहाँ पर आ, आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है, वो वन वे प्रोसेस होता है, लेकिन आपको इतना ज़रूर है कि वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन जो मिलेगा वो सही ही मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका, ये जनरली गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पर प्रोसेस जो है कम्युनिकेशन का वो वन वे है, बट इन्फॉर्मेशन आपको सही मिलेगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ कि कोई एक गवर्नमेंट कॉलेज है, आपको वहाँ एडमिशन लेना है। आप वहाँ के एडमिशन जिन बेसिकली जब हम लेते हैं तो हम वहाँ पर जो चीज़ कंसिडर करते हैं वो है वहाँ के जो पास आउट स्टूडेंट हैं उनकी प्लेसमेंट कहाँ कहाँ हुई है, तो उनका एक वो ब्रोशर बनाते हैं, आप कहीं ना कहीं उसे देखिएगा और जो चीज़ें आपको दिखेंगी उसके हिसाब से आपको कोई स्टूडेंट्स किसी अच्छे ब्रांड, किसी अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में दिखेंगे, ठीक है। वो एक्स वाई जेड बहुत अच्छे कोई गूगल कंपनी में है, कोई किसी अच्छे ऑर्गेनाइजेशन, कोई याहू में है, अच्छे अच्छे प्लेसमेंट्स के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका एक एलुमनाई का आपको ब्रोशर मिलेगा और आपको लगेगा कि हाँ ये, ये सी ये चीज़ें हैं सही, वो स्टूडेंट्स की प्लेसमेंट वहाँ ज़रूर हुई हैं। लेकिन इस इंफॉर्मेशन मॉडल में क्या है, एक सबसे बड़ा वीकनेस वो है, वो ये है कि इसमें रिसर्च का जो एसेंस है, यानी कि रिसर्च कम होता है, यानी कि रिसर्च की कमी होती है, लैक ऑफ रिसर्च होता है इस पब्लिक इंफॉर्मेशन मॉडल में। यानी इंफॉर्मेशन आपको सही ज़रूर मिलेगा लेकिन रिसर्च की कमी होती है इसमें। अब आ, मैंने जैसे एग्जांपल दिया, आपने ब्रोशर देखा स्टूडेंट्स एलुमनी के, उन लोगों की प्लेसमेंट्स बड़े-बड़े जगहों पे हुई है, लेकिन अभी कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो उसी ऑर्गेनाइजेशन में हैं। कई बा-, कई बार ऐसा होता है कि वो ऑर्गेनाइजेशन छोड़ देते हैं या उनको नौकरी से निकाल दिया जाता है, लेकिन फिर भी उनके ब्रोशर में उनके पिक्चर्स लगे रहते हैं क्योंकि वहाँ पर इंफॉर्मेशन यानी रिसर्च की कमी होती है। लोगों ने बाद में उनसे कांटेक्ट नहीं किया, उनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिला उस हिसाब से। तो ये है हाफ ट्रुथ रहता है, यहाँ पर सही ज़रूर रहेगा लेकिन रिसर्च की कमी रहती है, इसीलिए ये पब्लिक इंफॉर्मेशन मॉडल है जहाँ पर पब्लिक को इन्फॉर्म किया जाता है लेकिन रिसर्च की कमी रहती है, ठीक है। तो ये I guess आपको समझ में आ गया होगा पब्लिक इंफॉर्मेशन मॉडल के बारे में।
अब हम समझते हैं two way asymmetrical model. Edward Bernays ने इसको uh, ये uh, इस मॉडल को कहीं ना कहीं उन्होंने सजेस्ट किया है। uh, इसमें लिखा हुआ है कि communication is not balanced, it presents more scientifically persuasive, content creator conduct research to better understand the audience attitude and behaviour. नाम देखिए यहाँ पर टू वे एसिमेट्रिकल मॉडल है, यानी जब टू वे के बारे में बात करेंगे तो वो क्या होगा, फीडबैक के बारे में बात होगी। यानी ये एक ऐसा मॉडल है जहाँ पर फीडबैक पॉसिबल है, यहाँ पर फीडबैक होता है, ठीक है। तो फीडबैक होता है यानी कि ऑब्वियसली अगर फीडबैक होगा तो ये पीआर कम्युनिकेशन का एक अच्छा मॉडल कहलाएगा, क्योंकि फीडबैक ही कहीं ना कहीं किसी भी कम्युनिकेशन का एक एसेंस होता है, कम्युनिकेशन के का कह सकते हैं एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन का सिंबलाइज करता है अगर आपका फीडबैक अच्छा हो तो। तो क्या है, it represent scientifically persuasive content creator conduct research to better understand the audience attitude and behaviour. यानी ऑडियंस के एटीट्यूड और बिहेवियर को देखने के बाद, रिसर्च करने के बाद वो कंटेंट क्रिएट किया जाता है। जैसे कि अगर कोई यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है और उसको उसने यूट्यूब चैनल को दो तीन ऐसे वीडियोस उन्होंने शूट किए जिसमें ऑडियंस का फीडबैक अच्छा नहीं मिला, तो उन्होंने क्या किया, अपने कंटेंट को बदला और ऑडियंस के टेस्ट के हिसाब से अपने कंटेंट में कुछ चेंजेस लाए। तो ये completely audience based two way symmetrical model है जहाँ पर रिसर्च किया जाता है प्रॉपर और उसके बाद उनके बिहेवियर को जज किया जाता है और फिर कहीं ना कहीं अपने कंटेंट क्रिएशन में चेंजेस किए जाते हैं। आगे एग्जांपल है, it incorporates lot of feedback from target audience and public, ठीक है। लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम क्या है, uh, इस ये एक टू वे एसिमेट्रिकल मॉडल है, इसमें प्रॉब्लम क्या है, सब कुछ अच्छा है, टू वे फीडबैक भी मिल रहा है आपको और ऑडियंस कहीं ना कहीं टारगेट ऑडियंस के हिसाब से भी चीज़ें बन रही हैं, कंटेंट बन रही है, पर इसमें भी थोड़ी बहुत चीटिंग हो जाती है। जैसे कि आप किसी कॉस्मेटिक शॉप में गए और कॉस्मेटिक शॉप में आपने आप गए और वहाँ पर आपने अपने लिए एक प्रोडक्ट ख़रीदा, आपने एक फेस क्रीम ख़रीदा, उस पर्सन ने आपको फेस क्रीम के बारे में बहुत सारे एडवांटेजेस बताए, ये लगाने से ये होगा, आपके आपका स्किन जो है वो हाइड्रेटेड रहेगा, ब्ला ब्ला ब्ला, जो चीज़ें उन्होंने वो बोलते हैं, उन्होंने आपको अच्छे तरीके से चीज़ें एक्सप्लेन की, लेकिन जब आप घर जाकर उसको अप्लाई किए अपने फेस पर, आपको वैसे रिजल्ट्स नहीं मिले। क्योंकि ये टू वे फीडबैक है, आप वहाँ पर जा सकते हैं, वहाँ पर आप कंप्लेन कर सकते हैं, वहाँ पर आप रिटर्न भी कर सकते हैं या फिर आप क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो ये two way symmetrical model is like कि आपको जानकारी दी जाएगी लेकिन थोड़ी मैनिपुलेटिव रहती है, क्योंकि इनका भी काम रहता यही है कहीं ना कहीं कि थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर चीज़ों को बताना, बट स्टिल फीडबैक एक्सेप्टेबल है, तो इसीलिए ये मॉडल ईजी हो जाता है लोगों को। आगे और जो सबसे लास्ट मॉडल है हमारा वो है टू वे सिमेट्रिकल मॉडल। तो ये जो है सबसे आइडियल मॉडल कहा जाता है पीआर के मॉडल्स में सबसे बेस्ट मॉडल है। तो the term symmetrical is used because the model attempts to create a mutually beneficial situation. PR practitioner make every attempt for each side to understand the other's point of view. It is useful model for conflict resolution within an organization and especially between an organization and its public. तो आप जैसे कि समझ चुके होंगे कि ये टू वे सिमेट्रिकल मॉडल कह सकते हैं, ये कंप्लीट ये टू वे है, ऑब्वियसली ये भी फीडबैक ओरिएंटेड है और ये सिमेट्रिकल मॉडल इसलिए कहा गया है क्योंकि यहाँ पर म्यूचुअली बेनिफिशियल सिचुएशन होते हैं, यानी कि दोनों का पूरी सहमति होती है। अगर उसने आपको कोई प्रोडक्ट बेचा तो आपको उस प्रोडक्ट से फुल सेटिस्फैक्शन होगा। लाइक कि आपको, आप पूरी तरीके से अगर आपको कुछ क्वेरीज भी होंगे तो वो कहीं ना कहीं आपके क्वेरीज, आपके डाउट्स को क्लियर किए जाएंगे। तो ये पीआर प्रैक्टिशनर जो होता है, जो पीआरओ होते हैं, वो कहीं ना कहीं पूरे अटेम्प्ट लेते हैं कि सामने वाले पर्सन को पूरी तरीके से चीज़ें को एक्सप्लेन की जाए और उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी रखा जाए, यानी कि हम दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू को भी रखें और उसको हम कंसिडर करें और उसके फीडबैक के हिसाब से भी हम चेंजेस लाएं, ठीक है। तो वो ये सबसे बड़ी बात होती है टू सिमेट्रिकल मॉडल में। और जब भी कोई कॉन्फ्लिक्ट वाली सिचुएशन आती है, कभी कोई तनाव वाली जो सिचुएशन आती है, उस वक्त ये जो ऑर्गेनाइज, ये जो मॉडल है वो सबसे ज़्यादा वर्क करता है, क्योंकि ये उस टाइम पर पब्लिक और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में कहीं ना कहीं तालमेल बैठाने का काम करता है, उनके ग्रीवेंसेस को रिड्रेस करने का काम करता है और उन, उनके जो पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं उनको सेटल करने की प्रॉब्लम का, प्रॉब्लम को सेटल करने की कोशिश करता है। तो this is two way asymmetrical model. तो ये थे हमारे चार models of communication public relations के। तो uh, अगर आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई हो तो प्लीज़ मुझे बताएं।